हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये फोर्थ अप्रैल से लेकर टेंथ अप्रैल तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और मैं अभी आउट ऑफ कंट्री हूँ, मैं कनाडा में हूँ। तो अगर आप पर्सनल सेशन बुक कराना चाहते हैं या फिर किसी भी चीज़ के लिए मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप व्हाट्सएप मैसेज करेंगे या फिर व्हाट्सएप कॉल करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि कुछ लोगों का मुझे इंस्टा पे मैसेज आया, मैम हम आपको कॉल करना चाह रहे हैं, आपका नंबर नहीं मिल रहा है। और हो सकता है कि जवाब देने में थोड़ा सा डिले हो जाए क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फ़र्क है। लेकिन अगर आप व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज करेंगे तो डेफिनेटली आपको जवाब मिलेगा और आप अपना पर्सनल सेशन भी बुक करा सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। चलिए कैंसेरियंस, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं the hermit and material harvest. और देखिए, मटेरियल हार्वेस्ट का कार्ड कहीं मनी, फाइनेंसेस, टैंजिबल, मटेरियलिस्टिक चीज़ों से रिलेटेड एक गेन, एक फ़ायदा होने की बात करता है या इन्हीं पे ही बहुत ज़्यादा फोकस करने की बात करता है। तो देखिए, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि पीछे किसी भी चीज़ को लेकर आपने बहुत एफर्ट किया और आपको एक पॉजिटिव रिजल्ट भी मिला, कहीं मन ही मन उसको आप एंजॉय करना चाह रहे हैं, या फिर देखिए कैसे एक फाइनेंशियल गेन आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में लेकर आएँ, उसी से ही रिलेटेड या फिर अदरवाइज भी आप इंट्रोस्पेक्टिव मोड में रह रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा चीज़ों के डीप में जाना चाह रहे हैं या फिर जा रहे हैं, बहुत ज़्यादा इसी चीज़ को लेकर एक सोच चलती हुई दिख रही है और इन द प्रोसेस या फिर अदरवाइज़ आप बहुत एक्टिवली किसी भी चीज़ में स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक इन्वॉल्व होते हुए नहीं दिख रहे हैं, पार्टिसिपेट करते हुए नहीं दिख रहे हैं, आप एक बैक स्टेप लेते हुए दिख रहे हैं, चीज़ों से विड्रॉ करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। फिर से मैं कहूँगी चीज़ों को और समझना चाह रहे हैं और गहराई में जाना चाह रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं knight of swords, And rest and rejuvenate. तो देखिए सबसे पहली बात, ये दोनों ही कार्ड्स एकदम से कॉन्ट्ररी एनर्जीज की बात करते हैं। जहां नाइट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड स्पीड से आगे बढ़ने की बात करता है, वहीं रेस्ट एंड रिजुविनेट का कार्ड पॉज लेने की बात करता है, आराम करने की बात करता है। तो देखिए इन दोनों कार्ड्स को कंबाइन करें तो सरफेस लेवल पे आप बहुत एक्टिवली स्पेसिफिकली अपने पर्सनल फ्रंट में चीज़ों में इन्वॉल्व हो रहे हैं, पार्टिसिपेट कर रहे हैं, बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन मन ही मन देखिए आप उतना ज़्यादा चीज़ों में नहीं इन्वॉल्व हो रहे हैं। जैसे होता है ना, कभी-कभी बहुत सारी चीज़ें हम कर रहे होते हैं लेकिन हमारा दिल उनको अप्रूव नहीं कर रहा होता है या फिर हमारा मन उनमें नहीं होता है। और देखिए कुछ ऐसा ही कुछ या फिर काफ़ी सारे कैंसेरियंस के लिए इस week again specifically personal front में किसी चीज़ को लेकर रहता हुआ दिख रहा है। सडन चेंजेस भी इस वीक आपके पर्सनल फ्रंट में रह सकते हैं और आप बहुत ही लॉजिकली, बहुत ही you know mind से हर चीज़ को डील करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। और देखिए या तो हो सकता है कुछ लोग ट्रैवल करना चाह रहे हैं या फिर ट्रैवल कर रहे हैं और आपका कम्युनिकेशन बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड हो सकता है, बहुत ज़्यादा ब्लंट हो सकता है। और ओवरऑल के लिए देखिए पर्सनल फ्रंट में सरफेस लेवल की एनर्जीज दिख रही हैं, जैसे कि आप बहुत जल्दबाजी में हैं, बहुत तेज़ी से आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं। लेकिन फिर से मैं कहूँगी डीपर लेवल के लिए यहाँ पे रेस्ट एंड रिजुविनेट का कार्ड कहता है कि आप पॉज लेना चाह रहे हैं या फिर आप मन से दिल से इन्वॉल्व नहीं हो रहे हैं, आप थोड़ा सा थक रहे हैं और आपको ऐसे लग रहा है कि आप अपने आप को रिजुविनेट करना चाहते हैं, अपने आप को बेटर फील कराना चाहते हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए रेस्ट एंड रिकंसिडर का कार्ड है। तो देखिए दोनों ही कार्ड्स की एनर्जीज कहीं मैच करती हुई दिख रही है। इसमें रेस्ट एंड रिजुविनेट है और इसमें रेस्ट एंड रिकंसिडर है। तो बहुत ही क्लियरली कार्ड्स आपको मैसेज दे रहे हैं कि आप थोड़ा सा अगेन पॉज लें, चीज़ों को बहुत अच्छी तरीके से समझें आगे बढ़ने से पहले। और अगर आपने कोई भी डिसीजन, कोई भी चॉइस ले ली है तो उसको भी आप ज़रूर एक बारी रिकंसिडर करें। और अगर इन द प्रोसेस आप बहुत थक गए हैं मेंटली, इमोशनली, फिजिकली, तो आप आराम ज़रूर करें, क्योंकि देखिए ये कार्ड कहता है कि कहीं you know overall ही एक थकावट आप महसूस कर रहे हैं। और फिर से देखिए कभी-कभी हम फिजिकल बॉडी से थकते हैं, कभी-कभी हम मेंटली इमोशनली थकते हैं। तो देखिए जो भी थकावट हो उसको आप ज़रूर दूर करें। थोड़ा सा ख्याल रखें कि आप बहुत ज़्यादा अगेन अपने आप को एग्जॉस्ट भी ना करें। आप टाइम टू टाइम ब्रेक लें, आप टाइम टू टाइम रेस्ट ज़रूर लें। एंड चक्रा से आप लोगों के लिए क्राउन चक्रा का कार्ड है और इसके हिसाब से all shades of purple, all shades of violet आप लोगों के लिए इस वीक लकी रह सकते हैं।
एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। और देखिए दूसरी बात, क्राउन चक्रा का कार्ड कहता है कि अगर आप अपने आप को स्पिरिचुअल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व करते हैं, मंत्रा चांटिंग करते हैं, तो इस वीक की एनर्जीज़ को आप और बेहतर कर पाएंगे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।